आज मैं उनके लिए बताऊंगा गठिया रोग है जिनको। भाइयों, गठिया रोग हो रहा है, गांठों में सूजन आ रही है, गांठों में दर्द बना रहता है और चारपाई में पड़े रहते हैं, ठीक नहीं हो पा रहे, उनके लिए कि मैं रामबाण औषधि बता रहा हूँ भाइयों। और आपको क्या करना है, ये चक्र मर्द है, चक्कर मर्द है, इसे फाड़िया भी बोलते हैं, पवाड़ भी बोलते हैं। और भाइयों, आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके अवश्य बताएं, कमेंट करके बताएं आपके यहाँ क्या बोलते हैं। और ये पौधा बारिश में खूब खड़ा हो जाता है, इसकी सब्जी बना के भी खाई जाती है। जिन भाइयों गठिया हो रहा है उनको क्या करना है, इसके बीज लाने भाइयों, बीज इसके पवाड़ के बीज लाने 200 ग्राम, 200 ग्राम बीज पवाड़ के लिए आए, 200 ग्राम ये भाइयों आपको अश्वगंधा लेना, अश्वगंधा। और भाइयों 200 ग्राम अश्वगंधा लेना, 200 ग्राम लेनी है सौंठ, 200 ग्राम सौंठ लेनी है। इन तीनों को अच्छी तरह मिला के रख ले। मिला के रखने के बाद इसमें से एक चम्मच सुबह थोड़े गुनगुने पानी से लेना है, सुबह खाली पेट। इसी तरह भाइयों शाम को खाली पेट लेना है। इस प्रक्रिया को आपको दो से ढाई महीने करना है। दो से ढाई महीने करेंगे तो आपका गठिया रोग जड़ से चला जाएगा भाइयों, फिर गठिया रोग आपको रहेगा नहीं। भाई मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करिए, शेयर करिए, फॉलो जरूर करिए। धन्यवाद।